सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम इस ई व्याख्यान के माध्यम से प्रथम विश्व युद्ध के बारे में अध्ययन करेंगे। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 ईस्वी के मध्य लड़ा गया। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि विश्व युद्ध अर्थात युद्ध वह जिसने पूरे विश्व को इसकी आग की चपेट में ले लिया हो और जिसने, जिसकी आग की लपटें आज भी कायम हैं। उसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध और उसी के परिणाम स्वरूप जो परिस्थितियाँ बनी उसने आज भी पूरे विश्व को प्रभावित किए हुए हैं। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ का यूरोप बारूद के एक ढेर पर खड़ा हुआ था, जिसमें आग लगाने के लिए केवल एक चिंगारी की आवश्यकता थी। पिछली अर्ध शताब्दी से यूरोप की घटनाएँ इस तरह घटित हो रही थी कि अब अधिक समय तक शांति स्थापित नहीं रखी जा सकती थी। यूरोप के सभी देशों में अस्त्र शस्त्र की प्रतिस्पर्धा लगी हुई थी। फ्रांस प्रशा युद्ध, बर्लिन सम्मेलन, त्रिराष्ट्र संधि का जन्म, रूस जर्मनी विवाद, इंग्लैंड जर्मनी नाविक प्रतिस्पर्धा, साम्राज्यवाद की भावना, कुछ ऐसी अप्रिय घटनाएँ थी जो संपूर्ण विश्व को एक भयंकर आग की लपेट में ले गई थी। इस समय तक संपूर्ण यूरोप दो सशस्त्र गुटों में बट चुका था। पहला गुट मित्र तथा संयुक्त राष्ट्रों का था, जिसमें इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, सर्बिया, जापान, पुर्तगाल, इटली, संयुक्त राज्य अमेरिका, रोमानिया, यूनान, Siberia, Cuba, Panama, Brazil, Guatemala, Nicaragua, Costa Rica, ये प्रमुख देश मित्र राष्ट्रों का था अथवा संयुक्त राष्ट्रों का था। तथा दूसरा जो गुट है अथवा केंद्रीय शक्तियों का जिसे कहा जाता है, उसमें जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, बुल्गारिया और तुर्की थे। तो इस प्रकार से प्रथम विश्व युद्ध मित्र राष्ट्रों तथा केंद्रीय शक्तियों के मध्य लड़ा गया।
आगे हम बात करते हैं प्रथम विश्व युद्ध के प्रमुख कारणों की, जिसमें सबसे जो मुख्य कारण था विश्व युद्ध का, वह है राष्ट्रीयता की भावना। राष्ट्रवाद ने एक ओर तो राष्ट्रों के निर्माण को प्रेरित किया, परंतु दूसरी ओर उग्र राष्ट्रवाद के कारण पारस्परिक मतभेद भी उत्पन्न हुए। फ्रांस की राज्य क्रांति के द्वारा राष्ट्रीयता की भावना का जन्म हुआ था। इसी राष्ट्रीयता का तेज़ी से विकास वियना कांग्रेस के पश्चात संभव हुआ। इसी राष्ट्रीयता की भावना के फलस्वरूप इटली और जर्मनी का एकीकरण पूर्ण हुआ। अठारह ईस्वी के बाद फ्रांस में अल्सास लोरेन की मांग फ्रांस की राष्ट्रीय मांग हो गई। फ्रांस के राजनीतिक पोयंकर ने अल्सास लोरेन के संबंध में कहा था कि यदि हमारी पीढ़ी अपने छिने हुए प्रांतों को फिर से वापस ले पाने की आशा में नहीं जी रही हो तो मुझे तो उसके जीवित रहने के लिए कोई अन्य कारण दिखाई नहीं पड़ता। पोयंकर के ये शब्द फ्रांसीसियों के तीव्र राष्ट्रवाद के परिचायक थे। देशभक्ति की बढ़ती हुई विकृत भावना ने विभिन्न राष्ट्रों के बीच घृणा और द्वेष उत्पन्न करके राष्ट्रवाद को रण उन्मादी बना दिया, अर्थात युद्ध के लिए पागल होना ऐसा उन्माद की स्थिति पैदा कर दी थी इस राष्ट्रीयता की भावना ने। राष्ट्रीयता की यह प्रवृत्ति मांग कर रही थी कि एक राष्ट्रीयता, एक राज्य के सिद्धांत के अनुसार यूरोप के राजनीतिक मानचित्र का पुनः निर्माण हो। इस प्रकार राष्ट्रीयता की भावना के कारण विश्व के देश एक दूसरे से टकराने के लिए आतुर थे। यही कारण है कि प्रोफेसर फे ने राष्ट्रीयता की भावना को युद्ध के मूलभूत कारणों में प्रमुख माना है। दूसरा जो मुख्य कारण है प्रथम विश्व युद्ध का, वह है कूटनीतिक संधियाँ। प्रथम विश्व युद्ध के पूर्व कुछ ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो चुकी थी कूटनीतिक संधियों के कारण। बिस्मार्क की कूटनीतिक संधियों के कारण एक ओर तो त्रिगुट का निर्माण हुआ तो दूसरी ओर आत्मरक्षा में त्रिराष्ट्र मैत्री स्थापित हुई। उसने यूरोप को दो सशक्त <clears throat> विरोधी गुटों में यूरोप को कूटनीतिक संधियाँ। कूटनीतिक संधियों के कारण यूरोप को दो सशक्त विरोधी गुटों में विभक्त कर दिया था, जिनके सदस्य संधियों के जाल में इस प्रकार फंसे हुए थे कि यदि उनमें से कोई एक युद्ध छेड़ देता तो दूसरे अपने आप ही उसमें खींचे चले आते थे। इसी कारण प्रोफेसर फे ने लिखा है कि युद्ध का सबसे महत्वपूर्ण अंतर्निहित कारण गुप्त संधियों की प्रणाली थी, जिसका विकास फ्रांस और प्रशा के युद्ध के बाद हुआ था। उसने धीरे धीरे यूरोप की शक्तियों का विरोधी गुटों में बांट दिया, जिनमें एक दूसरे के प्रति संदेह बढ़ता रहा और जो अपनी थल सेना एवं नौसेना बढ़ाते रहे। बिस्मार्क ने फ्रांस को पराजित करने के पश्चात जर्मनी की सुरक्षा के लिए ऑस्ट्रिया तथा इटली से गुप्त संधियाँ स्थापित करके त्रिगुट का निर्माण किया, जिसके विरुद्ध फ्रांस ने भी अपनी सुरक्षा के लिए रूस तथा इंग्लैंड से मैत्री करके ट्रिपल एतांत का गठन किया और अब यूरोप दो शक्तिशाली एवं परस्पर विरोधी गुटों में विभाजित हो गया था। ये संधियाँ मूल रूप से रक्षात्मक थी, फिर भी इनके कारण पारस्परिक प्रतिद्वंद्विता की भावना उत्पन्न हुई। तो प्रथम विश्व युद्ध के लिए हम इन कूटनीतिक संधियों को जिम्मेदार मान सकते हैं। तीसरा जो मुख्य कारण है वह है सैन्यवाद और शस्त्रीकरण। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में यूरोप में सैनिकवाद पनप रहा था। इसका मूल कारण राष्ट्रीयता, आर्थिक प्रतियोगिता तथा अंतर्राष्ट्रीय तनाव था। विभिन्न देशों के बीच पारस्परिक शंका और ईर्ष्या बढ़ती जा रही थी। अतः यूरोप के सभी देश अपनी सैनिक शक्ति में वृद्धि कर रहे थे। सैन्यवाद के संबंध में प्रोफेसर फे ने लिखा है कि सैन्यवाद के अंतर्गत दो तथ्य निहित थे। प्रथम, विशाल सेनाओं तथा नौसैनिक, नौसेनाओं की भयानक एवं बोझिल व्यवस्था तथा परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाले संदेह, भय एवं घृणा का वातावरण। दूसरा यह कि जनरल स्टाफ की अध्यक्षता में सैनिक एवं नौसैनिक अधिकारियों का शक्तिशाली वर्ग, जो किसी भी राजनीतिक संकट के समय नागरिक प्रशासन पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयत्न करता है।
जर्मनी में उस समय साढ़े आठ लाख सैनिक तथा पचास लाख प्रतिष्ठित व्यक्ति थे। जर्मनी ने अपनी नौसैनिक शक्ति को भी बढ़ाना आरंभ किया तो यह कार्य इंग्लैंड की नाविक शक्ति के लिए एक चुनौती माना जाने लगा। इसके परिणाम स्वरूप नाविक प्रतिस्पर्धा बढ़ गई। इस प्रतिस्पर्धा ने यूरोप के अन्य देशों को भी प्रभावित किया। प्रत्येक देश अपनी सैन्य वृद्धि को ही राष्ट्रीय प्रतिष्ठा समझ बैठा और सैनिक शक्ति में वृद्धि करने लगा। 1914 ईस्वी तक जर्मनी के पास आठ लाख पचास हजार सैनिक थे, जो उस समय युद्ध के मोर्चे पर भेजे जा सकते थे। फ्रांस ने भी अधिक से अधिक लोगों को युद्ध के लिए तैयार किया। रूस के पास भी शांति के समय में पंद्रह लाख सैनिक थे। इन देशों ने न केवल सैनिकों की संख्या में बढ़ोतरी की, अपितु आधुनिक अस्त्र शस्त्रों का भी विकास किया। यद्यपि यह सब सैनिक तैयारी सुरक्षा की दृष्टि से की गई थी, किंतु उसके कारण विभिन्न देशों ने सैनिक दृष्टि, सैनिक शक्ति बढ़ाने की प्रतिद्वंदिता आरंभ हो गई, जिससे सब, सभी जगह पे भय, आशंका एवं पारस्परिक घृणा का वातावरण बन गया। तो इस प्रकार से यह सैन्यवाद और शस्त्रीकरण की जो प्रवृत्ति उस समय यूरोपीय देशों में अपनाई गई, उसके कारण ऐसा माहौल तैयार हुआ कि प्रथम विश्व युद्ध होना अनिवार्य बन चुका था। अगला जो मुख्य कारण है वह है साम्राज्यवाद तथा आर्थिक प्रतिद्वंदिता। बीसवीं शताब्दी के आरंभ से विश्व में दो प्रकार की प्रगति हुई थी। एक तो जिन देशों के पास धन था और जिनका औद्योगिकीकरण तीव्र गति से हुआ था, उनमें अधिक धन कमाने और अपने तैयार माल को बेचने के लिए बाजार प्राप्त करने की इच्छा रहती थी। ऐसे देशों में इंग्लैंड, अमेरिका तथा जर्मनी प्रमुख थे। ऐसे देशों में आर्थिक प्रतिद्वंदिता साम्राज्यवाद से संलग्न थी। ये देश अपना औपनिवेशिक विस्तार आर्थिक आवश्यकता के कारण करना चाहते थे। दूसरी प्रगति उन देशों की थी जो अभी कृषि तथा उद्योग के संतुलन की स्थिति से गुजर रहे थे। ऐसे देशों में फ्रांस तथा इटली थी। ये देश एशिया, अफ्रीका तथा पूर्वी यूरोप के देशों पर अपना अधिकार स्थापित करना चाहते थे, क्योंकि इन स्थानों में अभी औद्योगिक प्रगति नहीं हुई थी।
नए देशों को अधिकार में करने की भूख और अपने धन और उत्पादन की खपत करने की अभिलाषा से औपनिवेशिक संघर्ष उत्पन्न हुआ था। और यही कारण है कि प्रोफेसर लैंगसम ने साम्राज्यवाद और आर्थिक प्रतिद्वंदिता को भी विश्व युद्ध का एक प्रमुख कारण माना है। आगे हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय अराजकता की, जो कि प्रथम विश्व युद्ध के कारण है। बीसवीं शताब्दी के प्रथम दशक में ही यूरोप में अशांति एवं अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो चुकी थी। शक्तिशाली देश छोटे-छोटे राज्यों को बांटकर अपने स्वार्थों की पूर्ति में लिप्त थे। 1900 ईस्वी के पश्चात ऐसी घटनाएँ घटित हुई जिनके कारण अंतर्राष्ट्रीय वातावरण तनावपूर्ण बना रहा। रूस जापान युद्ध जो कि 1904 से 1905 ईस्वी में हुआ, उसने भी यूरोपीय राजनीति को प्रभावित किया। रूस की पराजय के कारण उसकी दुर्बलता से लाभ उठाने के लिए जर्मनी ने मोरक्को में फ्रांस को चुनौती दी और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में गंभीर स्थिति उत्पन्न कर दी थी। इसके अतिरिक्त जब रूस को सुदूर पूर्व में साम्राज्य विस्तार का अवसर नहीं मिला तो उसने बाल्कन प्रदेशों में अनुचित हस्तक्षेप करना आरंभ कर दिया। इससे बाल्कन की राजनीति और अधिक जटिल हो गई। जर्मनी सम्राट विलियम कैसर तथा उसका चांसलर बुलो मोरक्को में फ्रांस के बढ़ते हुए प्रभाव से भयभीत था। वे फ्रांस पर प्रतिबंध लगाना चाहते थे। विलियम ने टेंजियर जाकर यह मांग की कि मोरक्को की समस्या पर विचार करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन बुलाया जाए। उसके दबाव के कारण 1906 ईस्वी में अल्जीसिरास सम्मेलन आयोजित किया गया, लेकिन इस सम्मेलन में भी जर्मनी संतुष्ट नहीं था। इस सम्मेलन में इंग्लैंड ने फ्रांस को पूर्ण समर्थन दिया। तो इस प्रकार से विभिन्न देशों के बीच इस अराजकता की स्थिति में, इस अंतर्राष्ट्रीय अराजकता की स्थिति में प्रथम विश्व युद्ध के कारण अंतर्निहित है और इन्हीं परिस्थितियों के कारण यह युद्ध हुआ।
नेक्स्ट जो रीज़न है प्रथम विश्व युद्ध के कारणों का, वह है सम्राट विलियम कैसर का चरित्र। जर्मनी के सम्राट विलियम कैसर का चरित्र भी युद्ध का एक प्रमुख कारण था। वह अत्यधिक महत्वाकांक्षी तथा क्रोधी स्वभाव का था। उसकी नीति थी विश्व प्रभुत्व या सर्वनाश। उसने सम्राट बनने के पश्चात जल और थल सेना का अत्यधिक विकास किया। महायुद्ध के समय उसके पास लगभग 18 लाख सैनिक थे। वह अंतर्राष्ट्रीय मामलों में किसी से भी कोई समझौता करने के लिए तैयार नहीं था। वह कहा करता था, परमेश्वर ने हमें संसार को सभ्य बनाने का कार्य सुपुर्द किया है। इंग्लैंड ने उसके सम्मुख मित्रता का प्रस्ताव भी रखा था, परंतु उसने अहंकारवश उसको ठुकरा दिया। उसने कई बार कहा था कि हमारा भविष्य समुद्र पर निर्भर है। मैं उस समय तक चैन से चैन नहीं लूँगा जब तक कि मेरी जल सेना, थल सेना और समान शक्तिशाली नहीं हो जाती। अर्थात वह जल सेना और थल सेना की शक्ति को एक जैसा करना चाहता था। उसका विचार था कि इंग्लैंड उसकी सब बातों को मान लेगा और उससे युद्ध नहीं करेगा। वह ब्रिटेन की तटस्थता की नीति को उसकी कायरता मानता था। ब्रिटिश जनता के चरित्र के विषय में उसका भ्रम ही इंग्लैंड के प्रति उसके रुख के लिए उत्तरदायी था और यह भ्रम अंत में उसके विनाश का कारण बना। इस प्रकार अपने उग्र तथा साम्राज्यवादी चरित्र द्वारा विलियम कैसर ने यूरोप को युद्ध तक पहुँचाने में अत्यधिक सहयोग प्रदान किया।